थीजिकल प्रपरटीज फ़ीगल कर लेती कर्बोक्सलिक एसअड की और स्टार्टिंग में वाले हैं प्रपरटीज तेको फिस्ट कोई भी फिस्ट शृट देखते हैं अपको देखकर तो फॉस्ट श्ट आती है उसकी फिस्ट श्टेट कैसी है ठीक है तो हम इसमें क्या जैसे लोगर का मतलब है कि 4 carbon तक जैसे simple carbon आपका carbon-acid is 4-mik acid acid और propanoic इनका कोई color नहीं होता है यह तो colorless होती है और इनका जो smells होती है वह भी trading type की होती है लेकिन जो acid C4C9 यह भी colorless oily liquid होती है और कुछ unpleasant smells आती है higher members आओगी अगर बढ़ते जाएंगे carbon जिसमें 10-11-12 से carbonic acid तो colorless या faxy solid होती है उनकी कोई smell ही नहीं आती है तो जो aromatic acid होती है वह भी exist करते हैंगा कोई color नहीं होता वैसे अब आता है solubility solubility होता है किसी substance यह water में dissolve आप उकर रहे हो तो वह soluble है यह नहीं तो जो aromatic acid होते है अब तो जो C4 तक तो वह soluble हो जाते है water में लेकिन बाद में उनकी solubility है ना वह rapidly decrease होने लगती है जितना molecular weight का जैसे जिदन जद आप number of carbon increase कर रहे हो तो molecular weight increase हो रहा है तो आपके पास solubility decrease हो जाते है practically वह insoluble हो जाते है water में ठीक है इनमें आप देख सकते हो जो से aromatic acid है वह भी sprangly soluble होते है water में carboxylic acid generally soluble हो जाते हैं जैसे आपका ether alcohol benzy like में ठीक है तो हम बोल सकते हैं कि water की solubility है lower हमारे aliphatic acids है उनके साथ तो हो जाती है क्यों हो जाती है क्योंकि वहाँ पर तो hydrogen bond की formation हो जाती है water हो जो lower aliphatic acids है but higher acids होते हैं तो आपे जो non-polar alkyl group होते हैं वह large हो जाता है तो जो hydrogen bond के हमारे जो possibility थी तो decrease हो गई इसलिए जो formic or acidic acid अदर वह तो एक good possibility होते हैं उनमें तो hydrogen bond पराने की बट जो higher होते हैं उनके के अंदर नहीं होती है और इंका diaper moment भी हाई तो यासनी से interact कर सकते हैं कैटाइन और एनाइन higher में वह non-polar growth बढ़ जाता है इसलिए वह नहीं कर सकते solubility ठीक है next रम आते हैं आपके पास boiling point देगे boiling point में आपके क्या दे रखा हैं जैको carboxic acid from intermolecular hydrogen bond means यह इंट धो two type की hydrogen bonding होती है एक होता है intramolecular एक होता है इंटर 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 इंदी मोलेकुल एक ही molecule के अंदर hydrogen bonding होते है जैसे हम और तो नाइटोफिनOL में करती है और एक होती है आपका Intermolecular Hydrogen bonding वह होती है, टू के बीच में, तो हम क्या देखते हैं, कि जो Carbociclic Acid है, वो आपके पास Intermolecular Hydrogen bonding शो करता है, यह हमने देखा, यह Associated Molecule, डाइमर की Formation में रहता है, ठीक है, तो Carbociclic Acid वैसे Higher होता है उनका जो Boiling Point होता है, than simple and आप यह देख सकते हो कि जो ओच बोंड है कार्बोक्स लिक एसिड में वो ज्यादा पॉलिराइज होता है हमने देखा तदरा जनुटिस टेक्शन में पॉजिटिव नेगुटिव का इस सेपरेशन क्यों कि यहां पर एक देखो ओच क्यों होगा कि यहां पर क्या लगा बिद पॉजिट्यू जो भी हाइट्रोजन है उसके साथ मेज्योर्टि होती है ना कर्बुक्स लिक एसिड की वो डाइमर में यह एक्जिस्ट करती है यहल टुगेधर दो हाइट्रोजन बोन बना सकते हैं तो हमारे पास यह इंटरमोलेकुलर हाइट्रोजन बोन की फोर्म पोल दें मैंल्टिंग पोइंट्ट इनकोई हो नहीं होता है। का मैंल्टिंग कोल सब्सक्राम सब्सक्राइब पीज़निद उसले म Cosste time कीमि екटेट ब्लता या उसे हमारे पास हो ओड नमबर ओफ कार्बनेटम वाले हैं इसमें एक एफेक्ट आता है अल्टरनेशन इफेक्ट क्या होता है यही होता है कि जो इवन नमबर ओफ कार्बनेटम वाले कार्बक्सलीक एसे डेन जैसे 2,4,6,10,8,10 तक उनका तो बोइलिंग पैंट मेल्टिं तो इनका मतलब है जो अनरजी की जरूरत पड़ेगी हमें ब्रेक करने के लिए क्रिस्टल स्टेक्चर को तो इसलिए हमारे पास कौन सी में ज़्यादा जोट पड़ेगी इवन वाले में वह आसानी से फीट हो चुक है एक दम परफेक्ट तो हमें ब्रेक करना एनरजी तो ज्यादा लगानी पड़ेगी तो इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई हो जाता है तो क्योंकि वहाँ पर क्या हो जाता है कि बैंजी इंडिंग प्लेनर हो जाती है आसानी से फिट कर शकते हैं मोर क्रोजली क्रेस्टल स्टेक्चर में इसलिए जो एरोमेटिक वालों का भी हाईयर होता है एलिफेटिक से ठीक है यह आप इनकी वेल्यूस देरके हैं मेल्डिंग क्या रियक्शन करेगा वह हमें वोल तिंग्स डिसकस करनी है वैसे हमने देख लिया था कि इन टाइप से कर सकता है क्योंकि ऐसे डिक नीचर भी एक्सप्लेंग करता है अब हम फिर्स्ट रियक्शन आपका एसीडिटी देखो चितने भी कार्बॉक्सलीक एसीड होते ना व तो यहां पर क्या हो गया थी असेडिक नीचर तो हम अल्रेड़ी डिसकस कर सुकी है वह वीडियोस देख सकते है वह स्टाइटिंग वाली जिसमें अमने असेडिक नीचर को एक्सप्लेंग किया था डीटेल से अब नेक्स आती है हमारे पास सोल्ट फॉर्मेशन सोल्ट क्य अगर इसी साल्ट में अगर आप अचियल डाल देते तो अनीचियल बार तो कार्बोक्सलिक अचिड बन जाता है तो यह आप देख सकते हों फिर हाता एक रियक्शन इन्वलिंग रिप्लेश्मेंट ओफ आईड्रोक्षिल गुरू वह रियक्शन करने है जिसमें ओज गुर कि दोनों को Ester मन जाए को अब यहां पर कार्बोक्सलिक अचिड था उसमेंएबने अल्कॉल डा ला तो कार्बोक्सलिक अकुड से यहां पर नहीं है और इसमें क्या होता है कि यह equilibrium में exist करते हैं जो forward reaction जब हम large access में ले लेंगे तो alcohol को वो आप देख सकते हो कैसे reaction हो रही है और यह जनरली अच्यू की जाती है एक device होता है इंस टार्क सेपरेटर उसमें यह reaction के जाती है ठीक है अगर जब reaction लेकिन आप अगर आठ चील की प्रजिंस ले लो तो उस reaction का ना वह जाता है फीश्यर श्पायर एस्टरिफिकेशन कहीं आप से पूछ लेंगे कोई फीश्यर श्पायर एस्टरिफिकेशन में क्या डिफ्रेंस है तो नो में यह एस्टर की करते चाहेंगे इस्टरिक इंटरनेश तो डिफिकल्ट हो जाएगा ना यह ट्राइप रियक्शन करना तो रियक्टिविटी हमार पास डिक्रीज हो जाती है तो इसलिए सबसे सदा रियक्टिव प्राइमरी देन सैकेंड डिफिट अब आता है नेक्स्ट अगर हमें करनी है प्रीप्रेशन मतल़ प्रीमीशन करने हैं आपको असीडद किलोराइड की तो इसमें भी कुछ नहीं करने हैं आपको असीड लिया टू टाइप का हुशकता है यह तो आपका पैंटाक्लोराइड यह ट्राई अगर पीचिल फाइफ ले रहे हो तो असीड कर शाएगा तो प के पास chloride की formation हो जाएगी aso2 gas remove हो जाएगी अगर आप करना चाहो तो हमाइड में क्या हो जागा simple acid लो ammonia डालो तो पहले तो salt की formation हो जाएगी फिर उसको फिर it करोगे तो amide बन जाएगा तो यह कर शकते हो और एनाइड़ाइड की formation करनी है तब भी acid लो chloride में प्रेड इंडालो तो simple and hydride की formation हो जाएगी मेकनिजम स्मीन के बिलकुल आशान है यह आप देख सकते हूं देखो मार पास टाइम कम था इसलिम ने इडियेफ का यूज किया है क्योंकि स्टुडेंट्स सेकेंडेर की कमेंट किया था कि एक्जाम आने वाले हैं तो उनका और गनिक असले बस जल्दी से कवर हो जे तो मैं ट्राइग करूंगी जितने जल्दी होचके